प्रभु का धन्यवाद हो। फिर से एक बार प्रभु ने हमें एक और मौका दिया है कि हम प्रभु का वचन को पढ़ें और उसके ऊपर हम मनन करेंगे। आज हम बाइबल अध्ययन के लिए आ, निकालेंगे रोमियो की पत्री, उसका चौदहवा अध्याय और उसकी उन्नीस से तेईस आयत तक हम पढ़ेंगे और उसके ऊपर हम मनन करेंगे। उसके बाद हम आगे रोमियो की पत्री अब पंद्रहवा अध्याय और उसकी एक से तेरह आयत तक हम पढ़ेंगे और उसके ऊपर हम मनन करेंगे।
रोमियो के नाम पौलुस प्रेरित की पत्री, चौदहवां अध्याय। इसलिए हम उन बातों का प्रयत्न करें जिनसे मेल मिलाप और एक दूसरे का सुधार हो। भोजन के लिए परमेश्वर का काम न बिगाड़। सब कुछ शुद्ध तो है, परंतु उस मनुष्य के लिए बुरा है जिसको उसके भोजन करने से ठोकर लगती है। भला तो यह है कि तू न मांस खाए और न दाखरस पिए, न और कुछ ऐसा करे जिससे तेरा भाई ठोकर खाए। तेरा जो विश्वास हो, उससे परमेश्वर के सामने अपने ही मन में रख। धन्य है वह जो उस बात में जिसे वह ठीक समझता है, अपने आप को दोषी नहीं ठहराता। परंतु जो संदेह करके खाता है, वह दंड के योग्य ठहर चुका, क्योंकि वह निश्चय धारणा से नहीं खाता, और जो कुछ विश्वास से नहीं, वह पाप है। रोमियो के नाम पौलुस प्रेरित की पत्री, पंद्रवां अध्याय। निदान हम बलवानों को चाहिए कि निर्बलों की निर्बलताओं को सहें, न कि अपने आप को प्रसन्न करें। हम में से हर एक अपने पड़ोसी को उसकी भलाई के लिए सुधारने के निमित्त प्रसन्न करे, क्योंकि मसीह ने अपने आप को प्रसन्न नहीं किया। पर जैसा लिखा है कि तेरे निंदकों की निंदा मुझ पर आ पड़ी। जितनी बातें पहले से लिखी गईं, वे हमारी ही शिक्षा के लिए लिखी गई हैं कि हम धीरज और पवित्र शास्त्र की शांति के द्वारा आशा रखें और धीरज और शांति का दाता परमेश्वर तुम्हें यह वरदान दे कि मसीह यीशु के अनुसार आपस में एक मन रहो, ताकि तुम एक मन और एक मुँह होकर हमारे प्रभु यीशु मसीह के पिता परमेश्वर की बड़ाई करो। इसलिए जैसा मसीह ने भी परमेश्वर की महिमा के लिए तुम्हें ग्रहण किया है, वैसे ही तुम भी एक दूसरे को ग्रहण करो। मैं कहता हूँ कि जो प्रतिज्ञाएँ बाप दादों को दी गई थीं, उन्हें दृढ़ करने के लिए मसीह परमेश्वर की सच्चाई का प्रमाण देने के लिए खतना किए हुए लोगों का सेवक बना और अन्य जाति भी दया के कारण परमेश्वर की बड़ाई करें, जैसा लिखा है कि इसलिए मैं जाति जाति में तेरा धन्यवाद करूँगा और तेरे नाम के भजन गाऊँगा। फिर कहा है, हे जाति जाति के सब लोगों, उसकी प्रजा के साथ आनंद करो।
और फिर हे जाति जाति के सब लोगों, प्रभु की स्तुति करो, और हे राज्य राज्य के सब लोगों, उसे सराहो। और फिर यशायाह कहता है कि यिशै की एक जड़ प्रकट होगी और अन्य जातियों का हाकिम होने के लिए एक उठेगा, उस पर अन्य जातियाँ आशा रखेंगी। सो परमेश्वर जो आशा का दाता है, तुम्हें विश्वास करने में सब प्रकार के आनंद और शांति से परिपूर्ण करे कि पवित्र आत्मा की सामर्थ्य से तुम्हारी आशा बढ़ती जाए।
जब हम ये चौदहवां अध्याय को पढ़ते हैं तो वहाँ पे पौलुस विशेष करके हमें बताता है, हमें अपने भाई या अपने पड़ोसी को ऊपर दोष नहीं लगाना चाहिए या उसकी निर्बलता के ऊपर हमें दोष नहीं लगाना चाहिए या हमें एक दूसरे से बढ़कर हमें नहीं मानना चाहिए। कोई बड़ा है कोई छोटा है, इस तरह का तरफ का इस इस चीज़ का हमें आ, आ, मन नहीं रखना चाहिए कि वो बड़ा है या छोटा है, उसका विश्वास बड़ा है उसका विश्वास कम है, वो आ, उस वो ज़्यादा पढ़ा लिखा है या दूसरा पढ़ा लिखा नहीं है। मतलब ये सब बातें जो है वो पौलुस हमें ये बताना चाहता है कि हमें परमेश्वर के प्रेम से हम क्यों वंचित रखते हैं, या मतलब प्रभु ने हमारे लिए अपना जीवन दिया ताकि हम उसमें जुड़ जाए, हम उसकी प्रेम में या उसकी पवित्रता में हम जुड़ जाएँ। इसलिए हमें हम जब प्रभु में है, हम एक कलीसिया के सदस्य हैं, हम सब एक हो जाते हैं। कोई उसमें कोई बड़ा नहीं होता, कोई छोटा नहीं होता, कोई धनवान नहीं होता, कोई गरीब नहीं होता, कोई ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं होता या कोई ज़्यादा अनपढ़ नहीं होता है। सब लोग वहाँ पे आ, आ, सब लोग एक है। ये ख़ास करके पौलुस इस वचनों के द्वारा या इस अध्याय में हमें बताना चाहता है। लेकिन हम जब दूसरे के ऊपर दोष लगाते हैं तो हमें एक दिन परमेश्वर के न्यायसन के सामने खड़े होना पड़ेगा। और हमें वचन कहता है हमें हर एक को परमेश्वर की परमेश्वर को अपना अपना लेखा देना पड़ेगा। जब हम आगे इस अध्याय में पढ़ते हैं तो वहाँ पे पौलुस हमें ये चेतावनी देता है या ये हमें ये बताना चाहता है कि हमें जब उन्नीसवें अध्याय को पढ़ते हैं उसलिए उसमें लिखा हुआ, इसलिए हमें इन बातों में लगे रहें जिनसे मेल मिलाप और एक दूसरे का सुधार हो। हमें हमारे जो लोग हैं या हमारे जो भाइयों है या हमारे पड़ोसी है, उसके साथ हमें मेल मिलाप से रहना चाहिए और उसको अगर कोई गलत रास्ते में है या उसमें कोई कमी है तो उसमें उसके साथ हमें सुधार लेना चाहिए या हमारी कोई गलती है, ये सब उसके साथ मिल के हमें कॉम्प्रोमाइज़ करना चाहिए या उसकी कोई कमी है तो उसको बताना चाहिए। सब बातें मिलकर एक मेल मिलाप को उत्पन्न करना चाहिए। पौलुस का कहने का वहाँ पे एक तात्पर्य है। और आगे लिखता है, भोजन के लिए परमेश्वर का काम को न बिगाड़ना चाहिए। मतलब कि अगर मेरे भोजन से मेरे भाई को या मेरे पड़ोसी की कोई तकलीफ हो रही है तो हमें ऐसा उसके साथ ये भोजन नहीं लेना चाहिए या हमें कोई ऐसी बात नहीं करनी चाहिए जो परमेश्वर के वचन के विरुद्ध में है, ताकि हमारा पड़ोसी या हमारा भाई ठोकर का कारण न बन सके। आगे हम पढ़ते हैं तो वहाँ पे यही लिखा है कि इक्कीसवें अध्याय में, भला तो यह है कि तू न मांस खाए और न दाखरस पिए और न कोई ऐसा करे जिनसे तेरा भाई ठोकर का। मतलब ये कहना, पौलुस हमें इस वचन के द्वारा ये कहना चाहते हैं कि हमारा भाइयों जो है, जो विश्वास में कमजोर है या नए विश्वास में आए हैं या आने वाले हैं, वो हमारा जीवन देख के या हमारे खान पान को देख के या हमारे हम जो जीते हैं या हमारा जो व्यवहार को उसको देखते हुए उसको परमेश्वर के पास आने में उसको लिए हमें ठोकर का कारण ना बनना चाहिए। ये विशेष करके इस अध्याय में पौलुस हमें कहना चाहता है। जो विश्वास में कम कमजोर है उसको हमें स्वीकार करके उसके साथ हमें अच्छा व्यवहार करके उसको हमें आगे बढ़ाना चाहिए, उसको हमें एनकरेज करना चाहिए, उसको प्रोत्साहित करना चाहिए। ये वचन के द्वारा हमें सीख मिलती है। आगे हम पंद्रहवां अध्याय में आते हैं तो वहाँ पे पहले अध्याय, पहले कलम में या पहले आयत में हमें पढ़ते हैं, अतः हम बलवानों को चाहिए कि निर्बलों की निर्बल निर्बलों की निर्बलताओं को सहें, न कि अपने आप को प्रसन्न करें। देखिए, कलीसिया में जो लोग हैं वो हर एक लोगों का थिंकिंग, हर एक लोगों का विश्वास, हर एक लोगों का जीवन शैली या प्रभु के सामने वो लोगों का रहना या प्रभु में बने रहना, उसमें बहुत सारा डिफरेंस होता है। हर एक आदमी एक नहीं होता है। किसी का विश्वास में कम है, कोई आत्मिक जीवन में आ, बहुत कमज़ोर है, कोई इतना उत्साहित नहीं है। हमें पौलुस हमें ये चलना कि हमें बलवान है, अगर हम विश्वास में अच्छे हैं, बहुत पुराने विश्वासी है, तो हमें नए विश्वासी के साथ उसकी निर्भरता को हमें सहनना चाहिए या उसकी गलतियों को हमें आ, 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 समझ के उसको एनकरेज करके हमें उसको प्रभु में बढ़ाना चाहिए। प्रभु की वचन के द्वारा उसको हमें शिक्षा देके उसको हमें और भी प्रभु के नज़दीक लाना चाहिए। क्योंकि आगे लिखता है कि हमें से हर एक अपने पड़ोसी की उसकी भलाई के लिए पसंद करे कि उसकी उन्नति हो। देखिए, वही कहना चाहता है कि हमें हमारे पड़ोसी की भलाई कर, करना चाहिए और उसकी ताकि उसकी उन्नति हो। आगे पौलुस लिखता है, क्योंकि मसीह ने अपने आप को पसंद नहीं किया, परंतु जैसा है लिखा है, तेरी निंदकों की निंदा मुझ पर आ गई, आ पड़ी। देखिए, परमेश्वर ने जगत पे वचन कहता है, जगत से इतना प्यार किया, अपने इकलौता पुत्र को दे दिया। परमेश्वर का प्रेम महान है। इस प्रेम में हमें बना रहना चाहिए, जो हमारे लिए आ, हमारी निर्भरता को उसने सहन लिया, हमारी गलतियों को उसने मान लिया और हमें प्रभु के साथ या अनंत जीवन का वारिस बनाकर हमें प्रभु के सामने हमारे यीशु मसीह ने पेश किया है। तो हमें भी जब प्रभु हमारी निर्भरता में हमें मदद करता है या हमारी कमजोरी में प्रभु हमें उत्साहित करता है, तो हमें भी हमारा भाई है या हमारा पड़ोसी है या हमारे कलीसिया के लोग हैं, उसके साथ जो निर्बल है, जो विश्वास में कमज़ोर है, जो अनपढ़ है या ज़्यादा प्रभु के ज़्यादा वो समय नहीं दे रहे हैं, या हम ये बोल सकते हैं कि वो ज़्यादा प्रभु में लवलीन नहीं है, उसको हम एनकरेज करके प्रभु के पास लाना चाहिए, ताकि वो लोग भी बलवान हो जाए, ताकि वो लोग भी एक दिन हमारे जैसे बनने पाए। ये पौलुस का लिखने का तात्पर्य वहाँ पे है। आगे हमें वचन कहता है, हमें एक दूसरे को ग्रहण करना चाहिए। जैसे परमेश्वर ने हमें ग्रहण किया है, वैसे हमें भी एक दूसरे को ग्रहण करना चाहिए।
और आगे प्रभु का वचन कहता है, पौलुस हमें लिखता है कि अन्य जातियाँ भी दया के कारण परमेश्वर की स्तुति करे जैसा लिखा है, इसलिए मैं जाति जाति में तेरा धन्यवाद करूँगा और तेरे नाम के भजन गाऊँगा। देखिए, हर एक जाति के लिए परमेश्वर ने अपना जीवन दिया है और परमेश्वर दया का धनी है। उसकी स्तुति हर एक जाति जाति में होगी। हर एक जाति जाति के लोग परमेश्वर को धन्यवाद करते रहेंगे, स्तुति करते रहेंगे। और आगे जब हम वचन को पढ़ते हैं, यशायाह हमें कोट करके बताता है, यिशै की एक जड़ प्रकट होगी और अन्य जातियों का हाकिम होने के लिए एक उठेगा। यहाँ पे कहीं ना कहीं यशायाह की पुस्तक में या किताब में हमें यीशु मसीह के हमारे लिए प्रकट होना है। यीशु यीशु मसीह हमारे लिए आएगा और वो अन्य जाति और हमारे लिए हाकिम होने के लिए एक उठेगा करके वहाँ पे प्रभु का वचन कहता है। और उस, उसके ऊपर अन्य जातियाँ आशा रखेंगे। हर एक जाति के लोग उसके ऊपर आशा रखेंगे या उसके ऊपर निर्भर रहेंगे या उसके ऊपर आ, उसकी महानता को वो लोग जानेंगे। और आगे हम तेरहवा अध्याय में पढ़ते, परमेश्वर जो आशा का दाता है तुम्हें विश्वास करने में सब प्रकार के आनंद और शांति से परिपूर्ण करे कि पवित्र आत्मा की सामर्थ्य से तुम्हारी आशा बढ़ती जाए। परमेश्वर हमें आशा देता है और विश्वास करने के लिए या विश्वास के करने में हमें सब प्रकार के आनंद और शांति से परिपूर्ण करना चाहता है। पवित्र आत्मा के सामर्थ्य से हमारी आशा बढ़ती जाएगी। जब हम पवित्र आत्मा से भर जाते हैं या पवित्र आत्मा से चलते हैं, हमारे जीवन में परमेश्वर का आत्मा कार्य करता कार्य करता है और सामर्थ्य से हम बढ़ जाते हैं और हमारे जीवन की जो आशा है वो इतनी दृढ़ बन जाती है, हम विजय की ओर हम चलते जाते हैं। तो आज इस वचन के द्वारा पौलुस हमें विशेष करके हमें हमारे भाइयों के ऊपर प्रेम करना चाहिए, उसको हमें दोषित नहीं ठहराना चाहिए, उसकी उन्नति के लिए हमें काम करना का काम करना चाहिए। जैसे मसीह ने हमारी उन्नति के लिए या हम हमको बचाने के लिए, हमें जीवन दान देने के लिए जब हम पाप में मरे हुए थे तो प्रभु ने हमें जिंदा किया है अपना जीवन देके या अपना लहू बहा के। तो वैसे ही पौलुस हमें चेतावनी देता है या हमें वचन देता है कि हमें एक दूसरे के साथ प्रेम में चलना चाहिए और दूसरे की उन्नति का कारण होना चाहिए, ताकि अन्य जाति के लोग भी प्रभु का धन्यवाद करें और उसकी स्तुति करें और ऐसे ही प्रभु का जो राज्य है वो बढ़ेगा। तो आज इस वचन के द्वारा हम सबको प्रभु आशीषित करें। आमीन। प्रभु का धन्यवाद हो। फिर से एक बार प्रभु ने हमें एक और मौका दिया कि हम प्रभु के चरणों में बैठकर प्रभु का वचन को पढ़ें और उसके ऊपर हम मनन करें। आज का हमारा बाइबल अध्ययन के लिए हम पढ़ेंगे भजन संहिता, उसका 89 अध्याय और उसकी 46 से 52 आयत तक हम पढ़ेंगे और उसके ऊपर हम मनन करेंगे।
भजन संहिता अध्याय उन्नब्बे। भजन संहिता अध्याय उन्नब्बे। हे यहोवा, तू कब तक लगातार मुँह फेरे रहेगा? तेरी जलजलाहट कब तक आग की नाई भड़कती रहेगी? मेरा स्मरण कर कि मैं कैसा अनित्य हूँ। तूने सब मनुष्यों को भी व्यर्थ सिरजा है। कौन पुरुष सदा अमर रहेगा? क्या कोई अपने प्राण को अधोलोक से बचा सकता है? हे प्रभु, तेरी प्राचीन काल की करुणा कहाँ रही, जिसके विषय में तूने अपनी सच्चाई की शपथ दाऊद से खाई थी? हे प्रभु, अपने दासों की नाम धराई की सुधि कर। मैं तो सब सामर्थ्य जातियों का बोझ लिए रहता हूँ। तेरे उन शत्रुओं ने तो हे यहोवा, तेरे अभिषिक्त के पीछे पड़कर उसकी नाम धराई की है। यहोवा सर्वदा धन्य रहेगा। आमीन, फिर आमीन।
जब हम ये अध्याय को पढ़ते हैं या आज की हमारी जो बाइबल अध्ययन की जो आयत है उसको पढ़ने से पहले या उसके ऊपर मनन करने से पहले हम इस अध्याय के शुरुआत से हम में जाएँगे तो उसका हम सारांश देखेंगे तो हमें पता चलता है उसकी शुरुआत, उस अध्याय की शुरुआत भजन संहिता लिखने वाला परमेश्वर की महिमा से करता है। शुरुआत में ऐसा प्रभु का वचन में लिखा है, मैं यहोवा की सारी करुणा के विषय सदा गाता रहूँगा और उसकी सच्चाई पीढ़ी से पीढ़ी तक बताता रहूँगा। देखिए, शुरुआत परमेश्वर की महिमा से हो रही है, उसकी करुणा के बारे में वहाँ पे वर्णन किया गया है।
और परमेश्वर की महिमा उसके आकाश मंडल में यहोवा के तुल्य कोई नहीं है करके, और सब रहने वालों से अधिक भय योग्य परमेश्वर है वो, और उसके तुल्य कोई सामर्थ्य परमेश्वर नहीं है। सच्चाई तो उसकी चारों ओर है। और मतलब बहुत सारे परमेश्वर की महिमा के बारे में वहाँ पे शुरुआत हो रही है। परमेश्वर को धन्यवाद देते उसकी महानता को वहाँ पे वर्णन किया है, उसकी दया को वहाँ पे वर्णन किया जा रहा है, उसकी पवित्रता को वहाँ पे वर्णन किया जा रहा है। लेकिन हम जब जैसे ही थोड़ा आगे बढ़ते हैं तो वहाँ पे क्या होता है, परमेश्वर को महिमा किया जा रहा है, परमेश्वर के बारे में बड़ाई की जा रही है, वो हमारा उद्धार या उसको हमारी चट्टान है करके, हमारा पिता परमेश्वर है, हमारी चट्टान है करके उसके बारे में बताया जा रहा है, उसकी तारीफ कर की जा रही है। लेकिन हम क्या आगे बढ़ने से हमको पता चलता है, दाऊद राजा के बारे में वहाँ पे लिखा हुआ है कि दाऊद राजा को हम नहीं जानते, लेकिन उसको पराजय का सामना, शत्रु का उसके ऊपर विजय होना के बारे में वहाँ पे बताया गया है। दाऊद को परमेश्वर ने अभिषेक किया था पवित्र तेल से, और उसके साथ परमेश्वर ने वाचा बांधी थी कि मेरा हाथ उसके साथ बना रहेगा और मेरा भुजा उसे दृढ़ रखेगा, शत्रु उसको तंग नहीं करने पाएगा और उसके बैरियों पर मैं विपत्ति डालूँगा करके परमेश्वर का वचन कहता है। मतलब दाऊद राजा के साथ परमेश्वर ने एक वाचा बांधी थी कि मैं उसके राज्य को बढ़ाऊंगा, उसको मैं आशीष दूंगा, या उसके राज्य को मैं, या उसको मैं पवित्र करके उसको अभिषेक करके मैं उसको इस्तेमाल करूंगा करके प्रभु का वचन हमें बताता है। लेकिन जब हम आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा तो वहाँ पे पता चलता है दाऊद राजा का आ, आ, शत्रु के सामने पराजय होता है और वो वहाँ पे विलाप किया जाता है कि परमेश्वर तूने क्यों तेरे अभिषेक राजा को छोड़ दिया, या परमेश्वर के कहा जा उसको बारे में बोला जाता प्रभु हमें उसको शत्रुओं को क्यों तूने आनंदित होने दिया है तेरे अभिषेक राजा के ऊपर। ऐसा ऐसा करके वहाँ पे वर्णन किया जा रहा है।
और जब आ, लेकिन हमें कोई वहाँ पे कोई सबूत नहीं मिल रहा है कि क्यों उसको पराजय का सामना, शत्रु उसके ऊपर विजय क्यों हुआ है, वो हमें वहाँ पे पता नहीं चल रहा है। उसका रीज़न बहुत सारा परमेश्वर जानता है। लेकिन हम गौर से अगर देखेंगे 89 अध्याय के तीसवा अध्याय को जब पढ़ते हैं तो वहाँ पे ऐसा लिखा है, यदि उसके वंश के लोग, मतलब दाऊद राजा के वंश के लोग मेरी व्यवस्था को छोड़े और मेरे नियम के अनुसार न चले, यदि वे मेरी विधियों का उल्लंघन करें और मेरी आज्ञाओं को न माने, तो मैं उनके अपराध को दंड सोटे से और उनके अधर्म का दंड कोड़ों से दूँगा करके। ये वचन हमें आ, कुछ बता रहा है कि उसकी पराजय के कारण हो सकता है। हमें पता नहीं है उसके राज्य के लोगों ने क्या किया है, उसके वंश लोगों ने क्या किया, लेकिन ये हमें एक हिंट दे रहा है, ये वचन हमें मार्गदर्शन दे रहा है कि कभी कभी हम जानते हैं कि इसराइल प्रजा को परमेश्वर छुड़ा के लेके जा रहा है। उस टाइम पे प्रभु वो लोगों के अविश्वास के कारण या वो लोगों की बुराई के कारण परमेश्वर लोगों पर क्रोधित होता था, उसको छोड़ नहीं देता था, लेकिन उसके ऊपर क्रोधित होता था, उसको दंड देता था, प्रेम से दंड देता था, उसकी भलाई के लिए प्रभु काम करता था। तो यहाँ पे भी हम नहीं जानते हैं, लेकिन वहाँ पे एक राजा को पराजय का सामना कर रहा करना पड़ रहा है और उसके बारे में वहाँ पे लिखा हुआ है। लेकिन जैसे हम आगे बढ़ते हैं, अंत में जब हम आते हैं तो वहाँ पे 46 से बाई फिफ्टी टू आयत में जब पढ़ते हैं तो वहाँ पे छुटकारे की प्रार्थना वहाँ पे हो रही है। प्रभु से प्रार्थना की जा रही है, प्रभु ये शुरुआत है, फोर्टी सिक्स पढ़ते हैं, हे यहोवा तू कब तक लगातार मुंह मोड़े रहने रहेगा, तेरी जलराट कब तक आग आग के समान बढ़ गई। परमेश्वर का क्रोध वहाँ पे वो से वो लोग बचने के लिए वहाँ पे प्रार्थना हो रही है और परमेश्वर को आ, कहा जा रहा है, प्रभु तेरी वाचा कहाँ है, तूने तो शपथ खाई थी और यहाँ पे अपने दास की नाम धाराई की सुधि मतलब उसको हार का सामना करना पड़ रहा है, ये वहाँ पे लिखा हुआ है। मतलब वहाँ पे छुटकारे के लिए या विजय के लिए, मतलब जो हमें नुकसान हो गया है, शत्रु हमारे पर हावी हो रहा है, उससे हमें छुटकारा पाने के लिए वहाँ पे प्रभु से प्रार्थना की जाए। क्योंकि प्रभु का वचन कहते हैं, प्रभु ने तो दाऊद को, दाऊद राजा के साथ वचन मतलब उसके साथ वाचा बांधी की बांधी थी कि उसके वैरियों पर मैं विपत्ति डालूंगा और शत्रुओं को उसके सामने नष्ट करूंगा। लेकिन वहाँ पे तो उल्टा हो रहा है, शत्रु दाऊद राजा के ऊपर विजय प्राप्त किया हुआ है।
लेकिन अभी वहाँ पे उस छुटकारे से मतलब उस परिस्थिति से बाहर आने के लिए प्रभु से विनती की जा रही है, प्रार्थना की जा रही है कि प्रभु तो फिफ्टी में पढ़ते हैं, फिफ्टी आयत में पढ़ते हैं, प्रभु अपने दास की नामधारी की सुधि ले, मैं तो सब सामर्थ्य जाति को बोझ लिए रहता हूँ। तेरे इन शत्रुओं ने तो हे यहोवा तेरे अभिषेक के पीछे पड़कर उसकी नामधराई की। देखिए वहाँ पे राजा की बेइज्जती हुई है। एक स्वाभाविक चीज है, प्रभु हमसे वाचा करता है आ, कि मैं तुझे बचाऊंगा, लेकिन सर, अचानक क्या हो जाता है, हम आ, हमारे जीवन में समस्या आ जाती है, कोई तकलीफ आ जाती है, हमें कोई पता नहीं है क्यों ऐसा आता है। लेकिन एक रीज़न ये भी है, जब हम प्रभु की याजना से दूर हो जाते हैं या प्रभु को छोड़ देते हैं, अविश्वास में चलते रहते हैं, या कोई ऐसी चीज़ में हम चले जाते हैं जिससे प्रभु हमारे ऊपर नाराज़ हो जाते हैं, हमें समस्या से का सामना करना पड़ता। यहाँ पे एग्जैक्टली क्या हुआ हमें पता नहीं, लेकिन हमने मैंने जैसे आगे बताया वैसे जब हम उसकी विधियों का उल्लंघन करते हैं, उसकी आज्ञा को नहीं मानते, तो कभी परमेश्वर हमारे ऊपर ऐसी चीज़ों को आने देता है। तो हम इस अध्याय से यही सीखते हैं कि यहाँ पे परमेश्वर की महिमा शुरुआत में की जा रही है, परमेश्वर के बारे में बड़ाई की जा रही है। लेकिन क्या होता है, दाऊद राजा को प्रभु ने अभिषेक किया है, लेकिन उसको शत्रु के सामने पराजय का सामना करना पड़ रहा है और उसके बाद छुटकारे के लिए प्रार्थना करनी पड़ रही है। देखिए हमारे जीवन में हमें प्रभु के भय मानना कितना योग्य है या कितने हमारे लिए ये बात है कि हमें प्रभु के मार्ग में चले या उसका भय में चले। ये हमें इस वचन के द्वारा हमें ये शिक्षा मिलती है, हमें सदा परमेश्वर के मार्ग में चलते रहना चाहिए। उसके हमें जितना हो सके उसके चरणों में रहकर या उसके मार्ग में रहकर हमें अपना जीवन बिताना चाहिए। समस्या आएंगे लेकिन उसके ऊपर परमेश्वर हमें विजय देता है। प्रभु जैसे इसराइली प्रजा ने कितना प्रभु को वो लोगों ने अपने अविश्वास के द्वारा, अपने कामों के द्वारा उसका उल्लंघन किया या उसके बारे में मूर्ति पूजा तक का पाप किया, फिर भी परमेश्वर ने वो लोगों को छोड़ा नहीं। जरूर वो लोगों को कठिनाइयों में जाना जाने दिया परमेश्वर ने, उसकी भलाई के लिए ऐसा किया था, लेकिन फिर भी अंत में परमेश्वर ने लोगों को छुड़ाया। हमारा परमेश्वर ऐसा नहीं है, वो हमसे।